Hello friends, last video tutorial में हमने देखा कि हम किसी भी सर्वर नेटवर्क में कैसे कनेक्शन बनाते हैं। तो लास्ट वीडियो ट्यूटोरियल में हमने www.google.com की साइट में कनेक्शन इस्टेब्लिश किया था और हमें 200 कोड मिला था, मींस कनेक्शन सक्सेसफुल हुआ था। तो इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम ये सीखेंगे कि हम कोई भी साइट में पोस्ट मेथड या गेट मेथड कैसे यूज़ करते हैं। तो पोस्ट मेथड यूज़ करके हम किसी भी साइट में लॉगिन कर सकते हैं, जैसे हम अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के, और इसके बाद हमें जो भी रिस्पॉन्स मिलता है सक्सेस सक्सेस रिस्पॉन्स मिला मीन्स हम लॉगिन हो सकते हैं, और फेलियर मिला मीन्स हम नहीं लॉगिन हो सकते हैं। सेम थिंग, हमें कुछ डाटा रिसीव करना है, जैसे हमने मूवी डी का जो api थी उसको जब हमने एक्सक्यू जब यूआरएल में रन किया था तो हमने देखा था हमें कुछ जेएसएन डाटा मिलता है। तो वो एक प्रकार से गेट रिक्वेस्ट है कि हमें कुछ डाटा मिलता है। तो ये सारी रिक्वेस्ट मैं अपनी पिछले वीडियो ट्यूटोरियल में बता चुका हूँ, जो शायद 21 नंबर वाला था। उसमें मैंने लिंक भी मेंशन किया है कि आप सारी गेट पोस्ट और रिस्पॉन्स कोड ये जो भी होते हैं इन सब चीज़ के डिटेल्स ले लीजिए। तो इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम सिंपली सबसे पहले एक मोबाइल एप्लीकेशन बनाए बनाएंगे जो और एक हमारा सर्वर एप्लीकेशन रहेगा। फिर सर्वर एप्लीकेशन के अंदर मैं एक login dot P H P नाम की फ़ाइल होस्ट कर दूंगा। तो सर्वर आपका कोई भी होस्टिंग हो सकता है, और आ, अगर आपके पास कोई भी होस्टिंग नहीं है तो मैंने login dot P H P file को अपने android in hindi dot com की जो होस्टिंग है उस पर होस्ट कर दिया है। तो आप इजीली इस api को यूज़ कर सकते हैं। तो ये मैंने कुछ login dot P H P का कोड लिखा है और ये बेसिकली पी एच पी में है और मुझे भी इतनी ज़्यादा पी एच पी का नॉलेज नहीं है। कुछ कोई भी सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज आती है तो आपके लिए वो प्लस एडवांटेज है, आप कोई भी अच्छा सा एप्लीकेशन बना सकते हैं। फिर भी मेरे पास एक लिंक है जो मैं आपको दे दूंगा, जिसके थ्रू आप आ, अपने सर्वर में कोई नया यूज़र रजिस्टर या फिर नया लॉगिन या फिर सारे क्रिएट डिलीट जिसे हम सी यू आर डी ऑपरेशन कहते हैं, वो सब करा सकते हैं। वो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा और उसको यूज़ करके आप स-, अ, सारी चीज़ें कर सकते हैं। वो जो लिंक दूंगा वहाँ से आपको एक फ़ाइल मिलेगी, उस फाइल को आपको किसी होस्ट में डालना होगा। जैसे ये एक P-, login dot P H P नाम की फ़ाइल है। तो इस, इस फाइल को अगर आप अच्छे से देखें तो इसमें मैंने एक कंडीशन दिया है कि रिक्वेस्ट मेथड पोस्ट होनी चाहिए, फिर यूज़र नेम जो भी म-, मैं अपने api में दूंगा वो यूज़र नेम और पासवर्ड जो मैं अपने api में दूंगा, ये दोनों पैरामीटर मैच करने चाहिए हमारे जो भी हम मोबाइल एप्लीकेशन से जो भी पैरामीटर हम पास करेंगे, ये दोनों चीज़ें मैच होनी चाहिए। फिर इसके बाद मैंने सिंपल इफ़ कंडीशन लगाया है कि यूज़र नेम अगर एडमिन है एंड पासवर्ड भी एडमिन है तो लॉगिन सक्सेस रिटर्न करो, मीन्स इको, और अगर फेल हुआ तो लॉगिन फेल। तो ये सिंपल पीएचपी स्क्रिप्ट मैंने लिखा है और इस पीएचपी स्क्रिप्ट को मैंने अपने वेब होस्ट पे डाल दिया है ताकि आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास कोई भी वेब, वेब होस्टिंग नहीं है। तो हम आगे बढ़ते हैं। तो ये हमारा सर्वर एप्लीकेशन है जिसमें हमने login dot P H P नाम का होस्ट कर दिया है। मैं क्या करूँगा यहाँ से, ये ऑलरेडी मैं 21 नंबर के ट्यूटोरियल में बता चुका हूँ, तो मैं एक बार आपको रिवाइज़ कर देता हूँ। मैं सिंपली एक रिक्वेस्ट दूंगा, पोस्ट रिक्वेस्ट, और मुझे रिस्पॉन्स आएगा। तो जो मैं पोस्ट रिक्वेस्ट दूंगा इसमें मैं user name and password as a parameter pass करूंगा, और तो एक मैं पोस्ट रिक्वेस्ट दूंगा और इसमें password is equal to admin मैं डालूंगा। तो जब मैं पोस्ट रिक्वेस्ट दूंगा तो मुझे सर्वर इसको वैलिडेट करेगा। तो पोस्ट रिक्वेस्ट मैं दूंगा login dot P H P पे। तो login dot P H P का जो कोड मैंने अभी आपको दिखाया था।
तो इसमें अगर user name admin and password अगर एडमिन हुआ तो लॉगिन सक्सेसफुल देगा। तो यहाँ से मुझे एक रिस्पॉन्स मैसेज मिलेगा। ये वाला कॉलम, ये वाली लाइन मेरी रिस्पॉन्स मैसेज है और रिस्पॉन्स मैसेज में मुझे मिलेगा लॉगिन सक्सेस। सिंपल सा कोड है हमारा। तो अब इस, इसी पूरे आइडिया को हम बनाते हैं। तो हमारा, जो हमारा पिछला वीडियो ट्यूटोरियल आपको देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये जो ट्यूटोरियल है वो पिछले वीडियो ट्यूटोरियल से रिलेटेड है। ये सारा काम हम asynctask में करेंगे। तो ये जो कोड है ये मेरे पिछले वीडियो ट्यूटोरियल का कोड है, जिसमें मैं H T T P dot Google dot com link लिया था, बट यहाँ पे हमें लिंक चेंज करना है। यहाँ पे अभी जस्ट मैंने आपको बताया कि मैंने login dot P H P जो मेरा सर्वर साइड की फाइल है उसको मैंने होस्ट किया है, तो उसका लिंक है W W dot android in hindi dot com login dot P H P. तो आपको ये पूरा लिंक देना पड़ेगा। और हमारा जो ये वाला ट्यूटोरियल है ये पूरा पिछले वाले ट्यूटोरियल से लिंक है और इसमें हमने ये पूरा कोड पिछले ट्यूटोरियल में लिखा था, जिस पे मैं यहाँ पे न्यू कनेक्शन स्टेटस मीन्स अपना asynctask रन कर रहा हूँ और पैरामीटर में ये यूआरएल पास कर रहा हूँ। फिर यहाँ पे यूआरएल आ रही है और इसको मैं कनेक्ट कर रहा हूँ और इसके बाद इसके रिस्पॉन्स कोड को मैं रिटर्न कर रहा हूँ और यहाँ पे उसको टेक्स्ट में डाल रहा हूँ। तो ये सिंपल सा कोड था, लेकिन इस कोड में हमें लॉगिन पैरामीटर्स भी डालने हैं, मीन्स लिंक के साथ लॉगिन पैरामीटर्स भी जाने चाहिए। तो अगर हम एक सिंपल पोस्ट रिक्वेस्ट देखते हैं तो हमें कुछ ऐसा दिखेगा वो जो पोस्ट रिक्वेस्ट होगा। तो हमारा जो यूआरएल बार होगा उसमें हम यूआरएल कुछ ऐसा लिखेंगे, W W W dot android in hindi dot com then login dot P H P और इसके बाद क्वेश्चन मार्क आता है और यहाँ पे user name is equal to जो हमारा यूज़र नेम है, जैसे कि हमारा यूज़र नेम है एडमिन एंड तो इस लिंक को अगर आप ध्यान से देखें तो हम login dot P H P के बाद दो पैरामीटर पास कर रहे हैं। तो सेम हमें अपने कोड में करना है, यहाँ पे भी हमें पैरामीटर पास करना है अपने इस लॉगिन, लॉगिन एड्रेस पे। तो पैरामीटर कैसे पास करते हैं वो मैं आपको सिखाऊंगा। तो यहाँ पे सिंपली हम uri builder का ऑब्जेक्ट क्रिएट करूँगा मैं, equal to new URI builder। फिर इसके बाद हम इसमें पैरामीटर डालते हैं। सो अपेंड क्वेरी पैरामीटर, हम इसके मेथड जो की और वैल्यू पेयर में वैल्यूज़ लेता है, तो की हमारा जो एग्जैक्टली यहाँ पे हमने जो यूज़ किया है ये हमारा की होगा और इसका वैल्यू जो हम पास करना चाहते हैं एडमिन एडमिन। तो यहाँ पे सबसे पहला पैरामीटर होगा की, की हमारा एग्जैक्टली आप सेम देंगे जो मैं अपनी api में लिखा हूँ, और यहाँ पे एडमिन। अगर हमें एक पैरामीटर पास करना है तो जस्ट एक इतना लिख के हम टर्मिनेशन लगा देंगे, बट हमें पासवर्ड भी पास करना है तो यहाँ पे इंटर करके फिर से अपेंड क्वेरी पैरामीटर और पासवर्ड और यहाँ पे एडमिन। तो हमने क्या किया है, यहाँ पे एक uri builder बनाया है और uri builder को हम अगर देखते हैं तो ये हमारा uri builder है, हेल्पर क्लास फॉर बिल्डिंग और मैनिपुलेटिंग uri रेफरेंसेस। तो ये एक हेल्पर क्लास है जो हमारा uri बनाता है। तो जैसे हमने अभी तक अभी अपने इसमें देखा है कि हम login dot P H P के बाद इन पैरामीटर को पास करते हैं, तो सिंपली जो हमारा uri builder है ये यही काम कर रहा है हमारे लिए। तो यहाँ मैं इसको वो किया और इसके बाद इस कोड को मैं डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पे हमें बफर्ड आउटपुट स्ट्रीम का ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है। इसके बाद हम सॉरी हमें आउटपुट स्ट्रीम का ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है। तो आउटपुट स्ट्रीम output stream is equal to URL connection dot get output stream. तो हम यहाँ पे क्या कह रहे कर, क्या कर रहे हैं? आउटपुट स्ट्रीम का रेफरेंस ले रहे हैं ताकि हम अपने यूआरएल में कुछ आउटपुट दे पाएँ। तो यहाँ पे हम इसका डॉक्यूमेंटेशन पढ़ते हैं। Returns an output stream that write to the connection. तो हमें अगर कुछ भी कनेक्शन में राइट करना है तो उसके लिए हम आउटपुट स्ट्रीम यूज़ करते हैं और ये रिटर्न करता है आउटपुट स्ट्रीम। तो सबसे अच्छा बेस्ट तरीका होता है कि अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आप उस पर क्लिक करके उसका डॉक्यूमेंटेशन पढ़ सकते हैं, तो ज़्यादा क्लियर हो जाता है। फिर इसके बाद हम बफर्ड राइटर का ऑब्जेक्ट बनाएंगे। बफर राइटर क्या करता है कि हमारा जो टेक्स्ट है उसको आउटपुट स्ट्रीम में राइट करता है। तो हम बफर राइटर का ऑब्जेक्ट यहाँ पे बनाते हैं। इसके बाद न्यू बफर्ड राइटर, और ये आउटपुट स्ट्रीम राइटर का ऑब्जेक्ट लेता है और आउटपुट स्ट्रीम राइटर में हम क्लिक करते हैं ताकि हम इसका डॉक्यूमेंटेशन जान सकें। और जैसे creates an output stream writer that use the named char set. तो हमें एक कैर सेट डालना पड़ेगा, जैसे हमारा यू टी एफ एट है तो उसके लिए हम आउटपुट स्ट्रीम राइटर यूज़ कर रहे हैं और इनकोडिंग के फॉर्म में आता है ये create an output stream writer that uses the default character encoded. तो ये डिफ़ॉल्ट करेक्टर जो हम डालेंगे वो इनकोडिंग मीन्स जब भी हम कोई डाटा सर्वर पे या फिर आउटपुट स्ट्रीम पे राइट करते हैं तो किस फॉर्मेट में या किस इनकोडिंग फॉर्मेट में वो राइट होगा वो इसके थ्रू हम करते हैं। तो सिंपली हम इसको भी जाके तो new buffer write new output stream writer, और यहाँ पे हमें ये दो पैरामीटर लेगा, एक एक तो हमारा आउटपुट स्ट्रीम लेगा तो हम इसको आउटपुट स्ट्रीम, और दूसरा कैरेक्टर सेट, तो यू टी एफ इनकोडिंग हम यूज़ कर रहे हैं U T F eight जो स्टैंडर्ड कैरेक्टर फॉर्मेट है। और इसके बाद हम बफर राइटर डॉट राइट नाम का एक मेथड होता है जिसमें स्ट्रिंग वाला, तो हमने अभी अभी बिल्डर क्रिएट किया है, यहाँ से बिल्डर को लेंगे, builder dot build dot get encoded query. तो बिल्ड आपका जो है construct a U R I with the current attributes, तो जो जो हमने एट्रीब्यूट दिए हैं उसको यूज़ करके एक uri बनाता है और गेट इनकोडेड क्वेरी, इस क्वेरी पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे देखते हैं gets the encoded query component from the URI, the query comes after the query separator. तो ये क्वेश्चन मार्क करके और क्वेरीज को सब सेपरेट करता है, जैसे Q is equal to Android, तो हमारा जो क्वेरी होगा जैसे user name is equal to admin, तो इस टाइप का क्वेरी हमें बनाएगा और इसके बाद बफर राइटर में इसको राइट कर देगा। तो जैसे हमारा ये क्वेरी था वैसा ही बन के और बफर राइटर में इसको राइट करेगा। इसके बाद हम बफर राइटर को फ्लश कर देंगे और बफर राइटर को क्लोज़ करेंगे। ये स्टेप करना हमें ज़रूरी है। और आउटपुट स्ट्रीम को भी हम क्लोज़ कर देंगे। इनको क्लोज़ करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, मेमोरी लीक से बच सकें। और इसके बाद हम URL connection dot connect, तो हमारा कनेक्शन हो जाएगा और हमारी ये क्वेरी पास हो जाएगी, तो हमें कुछ रिस्पॉन्स मिलेगा। अब जो नेक्स्ट हमारा स्टेप है वो हम रिस्पॉन्स रीड करना है। तो रिस्पॉन्स रीड करने का कोड है, हम जैसे कनेक्शन में आउटपुट राइट करने के लिए हम आउटपुट स्ट्रीम यूज़ करते हैं, वैसे हम कनेक्शन से कुछ इनपुट रीड करने के लिए inputstream, inputstream का हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे input stream का ऑब्जेक्ट मैं बनाऊंगा। Input stream is equal to new buffered input stream और इस पे URL connection dot get input stream। तो जैसे हम आउटपुट स्ट्रीम का ऑब्जेक्ट लेके उसमें कुछ राइट कराने के लिए गेट आउटपुट स्ट्रीम यूज़ करते हैं, वैसे ही हम inputstream के लिए इनपुट रीड करने के लिए गेट inputstream यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे सिंपली हम ऐसा भी लिख सकते हैं। फिर इसके बाद जैसे हमने बफर्ड राइटर यूज़ किया था कुछ राइट करने के लिए अपने स्ट्रीम में, वैसे ही हम बफर्ड रीडर यूज़ करेंगे रीड करने के लिए। So buffered reader is equal to new buffer reader और इसका object buffer reader is equal to new buffer reader और न्यू inputstream रीडर। तो ये inputstream रीडर इनपुट को रीड करेगा और यहाँ पे ये दो पैरामीटर लेता है inputstream. तो यहाँ पे ये एक पैरामीटर हम पास करेंगे inputstream और दूसरा पैरामीटर ये लेता है शायद हम्म कैट सेट, तो बाय डिफ़ॉल्ट UTF-8 है तो हमें वो लिखने की ज़रूरत नहीं है। ओके, अब जैसे हम अपना कोड देखते हैं तो हमें सिर्फ एक ही रिस्पॉन्स मिल रहा है, लॉगिन या सक्सेस होगा या लॉगिन फेल। तो फ़िलहाल जो मैं कोड लिख रहा हूँ उसमें मैं यही ध्यान दे के लिख रहा हूँ कि हमें सिर्फ एक रिस्पॉन्स मिलेगा, तो एक ही बार मैं रीड करूँगा। तो यहाँ पे हम बफर रीडर रिटर्न हम मैं करूँगा buffer reader dot, actually best तरीका ये रहेगा कि सबसे पहले मैं एक यहाँ पे स्ट्रिंग ले लूँ, string is equal string s is equal to Buffer reader dot read line, तो वो पहली लाइन जो भी हमें रिस्पॉन्स में मिलेगी उसको रीड करेगा और उसकी वैल्यू को एस को दे देगा। और इसके बाद हम बफर रीडर डॉट क्लोज कर सकते हैं। तो बफर रीडर को भी हमने क्लोज कर दिया। और रीड करने के बाद जो एस की वैल्यू है वो मैंने रिटर्न कर दिया। ओके, अब हम अपने प्रोग्राम को रन करते हैं और इसका आउटपुट चेक करते हैं। हमारा जो आउटपुट है वो फुली ब्लैंक दिख रहा है, तो हम वापस अपने कोड में जाते हैं और यहाँ पे देखते हैं कि हमें एक एरर मैसेज मिल रहा है, method does not support a request body get. तो जो हमारी मेथड है वो सपोर्ट नहीं कर रहा है रिक्वेस्ट बॉडी गेट। एक्चुअली जो हम ऑपरेशन कराना चाह रहे हैं वो पोस्ट ऑपरेशन कराना चाह रहे हैं और उसका हमने कोड नहीं लिखा है। तो यहाँ पे एक चीज़ हम मिस कर गए, यहाँ पे, यहाँ पे अगर हम पोस्ट ऑपरेशन कराना चाहते हैं तो हमें ये लाइन लिखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, U R L connection dot get output do output, और इसको ट्रू करना हमें बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और ये गेट नहीं सेट होगा, सेट टू आउटपुट और ट्रू करना इसको ज़रूरी है। अब इसका अगर हम डॉक्यूमेंटेशन पढ़ते हैं, a URL communication sets the value of field for this can be input, set the do output flag to true if you intended to use the URL connection for output. Yeah, तो हम यहाँ पे URL connection output के लिए यूज़ कर रहे हैं, इसीलिए हमें ये ट्रू करना ज़रूरी है। और बाय डिफ़ॉल्ट इनपुट के लिए ये ट्रू होता है, इसीलिए हमें जब भी हम इनपुट रीड करना चाहें तो हम इजीली रीड कर सकते हैं, हमें ये लिखने की ज़रूरत नहीं है। बट आउटपुट के केस में हमें सेट डू आउटपुट करना बहुत ही ज़रूरी है। तो मैंने सेट डू आउटपुट भी कर दिया। अब इसके बाद हम रिस्पॉन्स देखते हैं, फिर से एप्लीकेशन को रन करते हैं।
सो, ये बेहतर रहता है कि हम प्रोग्रामिंग करते करते जितने भी एरर हो उसको फेस करें ताकि नेक्स्ट टाइम हम वैसे प्रॉब्लम्स अगर फेस हो तो हम तुरंत उसको सॉल्व कर पाएँ और नेक्स्ट टाइम ऐसी प्रॉब्लम्स हमें ना आए। अगेन हमें कोई ना कोई प्रॉब्लम मिली है और इस टाइम हमें problem Java file not found exception तो यहाँ पे हम अब इस एक्सेप्शन से डील करते हैं। ओके तो ये मेरा एरर देख के मुझे लग रहा है कि जो login dot P H P file है, ये हमारा जो कनेक्शन है, उस लिंक पे login dot P H P file को नहीं पा रहा है। तो यस, यहाँ पे एक गलती है। एक्चुअली मैंने अपने होस्टिंग के अंदर एक फ़ोल्डर क्रिएट किया है, जिसका नाम है लॉगिन डेमो और उसके अंदर मैंने इस फाइल को प्लेस किया है। तो अगर आपकी जो api होगा वो करेक्ट नहीं होगा तो आप इस टाइप का भी एरर फेस कर सकते हो। तो आप एरर देख लें, ये एरर फाइल नॉट फाउंड, अगर हमारा जो फाइल है वो सर्वर में नहीं फाउंड होता है तो हमें ये एरर मिल सकता है। और मिस्टेक मेरी थी कि मैंने फोल्डर का नाम लिखना भूल गया था। अब देखते हैं, अब रन होना चाहिए और यहाँ पे मैंने अपने कोड को रन कर दिया। देख रहे हैं कि हमारा कोड रन हो चुका है तो हाँ, यहाँ पे हमें सक्सेस मिल रहा है। और एक और चीज़ है, जो मेरा सर्वर है उस पर मैंने सिर्फ सक्सेस लिखा है, यहाँ पे लॉगिन सक्सेस नहीं है, तो आपको सिर्फ रिस्पॉन्स में सक्सेस मिलेगा। तो मैं इसको भी मॉडिफाई कर देता हूँ। तो मेरी जो फाइल है जो सर्वर में मैंने लोड किया है ये फाइल है, तो अगर सक्सेस है तो सक्सेस दिखेगा, फेल है तो फेल दिखेगा। तो हम इसको भी ट्राई कर लेते हैं। यहाँ पे सिंपली जाके कोई एक गलत डिटेल हम डाल देते हैं। तो मैंने यहाँ पे ये गलत डिटेल डाल दिया और इसके बाद मैं फिर से इसको रन करता हूँ और रन करने के बाद हम इसका आउटपुट देख, तो हमारा जो आउटपुट है ये यहाँ पे दिखेगा और यहाँ पे हमें फेलियर का मैसेज मिला, मीन्स हम लॉगिन नहीं कर पाए। इस वीडियो ट्यूटोरियल में मैंने आपको बताया कि हम api में कैसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं, पोस्ट रिक्वेस्ट, और api में कैसे हम स्ट्रीम को रीड कर सकते हैं, राइट कर सकते हैं, और स्ट्रीम जो भी रिस्पॉन्स आ रहा है हमें मिल रहा है उसको कैसे रीड कर सकते हैं। और जो भी हमें रिस्पॉन्स मिल रहा है उसको मैं टेक्स्ट व्यू में सेट कर रहा हूँ। तो आपके लिए एक असाइनमेंट है। असाइनमेंट ये होगा कि आप दो एडिट टेक्स्ट बनाएंगे और जो मैं यहाँ पे पास कर रहा हूँ यूज़र नेम एंड पासवर्ड, वो आपको एडिट टेक्स्ट की वैल्यू लेके यहाँ पे पास कराना है। और इसके बाद अगर लॉगिन सक्सेसफुल हुआ तो आप एक सक्सेस पेज दिखाएंगे, अगर लॉगिन फेल हुआ तो आप फेलियर पेज दिखाएंगे। तो इसका एक ओवरव्यू मैं दे, आपको दिखा देता हूँ। तो आपको क्या करना होगा, अपने मेन एक्टिविटी में दो एडिट टेक्स्ट बनाएंगे, यहाँ पे डिक्लेयर करेंगे उसको एडिट टेक्स्ट को, और उसके बाद एक बटन भी लेंगे जिसका नाम होगा लॉगिन। जब आप लॉगिन बटन लेंगे तो उस समय आप जो लॉगिन बटन का सेट ऑन क्लिक लिसनर होगा उसके अंदर इस कोड को आप रन करेंगे और edit text dot get text, जो पहला user name, edit text dot get text password यहाँ पे आप डाल देंगे। और इसके बाद हमें रिस्पॉन्स जो मिलेगा यहाँ पे इस पार्ट में हमें नेक्स्ट एक्टिविटी जाने की, तो हम यहाँ पे चेक करेंगे अगर मैसेज जो है एस डॉट इक्वल्स सक्सेस तो सेंड टू सक्सेस एक्टिविटी, और अगर एस डॉट इक्वल्स फेलियर तो सेंड टू फेलियर एक्टिविटी। तो ये आपके लिए असाइनमेंट है और पूरा यही कोड रहेगा उसमें, बस आपको थोड़ी सी मॉडिफिकेशन करनी है। और आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम आए तो आप उसको ज़रूर कमेंट करिए, तो मैं उसमें आपकी सहायता करूँगा असाइनमेंट पूरा कंप्लीट करने की। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। और नेक्स्ट वीडियो ट्यूटोरियल में हम अभी तो सिंपल हम एक लाइन का हमारा रिस्पॉन्स आ रहा है, नेक्स्ट वीडियो ट्यूटोरियल में हम जेसन पार्सिंग सीखेंगे, जिसमें अगर हमें कोई भी जेसन रिस्पॉन्स आता है सर्वर की तरफ से तो हम उसको कैसे पार्स करते हैं, और तो हम अपने मूवी वाला जो एप्लीकेशन है उसकी तरफ आगे बढ़ेंगे। Thanks for watching, see you next time.